बड़े बड़े डिस्काउंट के साथ में flipkart और अमेजन पर फेस्टिव सीजन जो है शुरू हो चुकी है। तो आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं best 4K 43 inch screen size TV, वो भी बिलो 40,000। ये सारे के सारे टीवीज जो इस वीडियो में हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं, कुछ जो है 2021 मॉडल से और कुछ जो है थोड़ा सा ओल्ड मॉडल है। तो आज इस वीडियो में हम लोग डिटेल्स बात करेंगे और ये सारे के सारे टीवीज का ऊपर में मैं शॉर्ट कमेंट करूंगा, क्योंकि अगर मैं ज़्यादा स्पेसिफिकेशन का बारे में बताने लगूंगा फिर वीडियो जो है काफ़ी थोड़ा बड़ा हो जाएगा, फिर मज़ा नहीं आएगा। इसलिए मैं हर टीवी मॉडल का साथ में आपको शॉर्ट कमेंट का साथ में इंफॉर्मेशन शेयर करूंगा। अगर इस वीडियो आपको देखने के बाद फिर भी अगर आपको डाउट्स आते हैं कि किस इन दोनों में से किस टीवी को आपको चूज करना है, तो फिर कमेंट में जरूर पूछिए, आंसर मेरा तरफ से आपको मिल ही जाएगा। अदरवाइज आप हमारे सोशल हैंडल्स पर भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं अगर आपको किसी तरीके का डिफिकल्ट आते हैं तो। यहाँ पर जितने सारे टीवीज का बारे में हम आज बात करने वाले हैं, ये सारे के सारे टीवीज पर आपको ठीक ठाक पिक्चर क्वालिटी देखने को मिल जाती है, साथ में अपस्केलिंग और 4K contents भी। तो सबसे पहले जैसे कि आप स्क्रीन का ऊपर में देख पा रहे हैं, ये है सैमसंग का AUE60 और AUE70। ये दोनों के दोनों जो टीवी मॉडल है 2021 मॉडल से, और जैसे कि प्राइस आप स्क्रीन का ऊपर में देख पा रहे हैं। यहाँ पर अगर डिफरेंसेस का बात करें तो जस्ट आपको रिमोट का डिफरेंस आपको यहाँ पर देखने को मिलती है। अगर आप AUE70 bye करते हैं तो आपको वॉइस सर्च रिमोट मिलती है। अगर आप वहीं AUE60 bye करेंगे तो आपको जो रिमोट मिलेगी वहां पर आपको वॉइस सर्च रिमोट एनेबल वाला नहीं मिलेगी। तो यही रहा डिफरेंस, आपको ऑलमोस्ट 2000 का डिफरेंस देखने को मिलती है। हालांकि अगर इस टीवी को आपको बड़ा सा हॉल में अगर यूज करना चाहोगी तो फिर आपको साउंड का प्रॉब्लम आ सकता है, क्योंकि बड़ा सा हॉल के लिए ये सफिशिएंट नहीं है इसका साउंड। हालांकि अगर आपके पास साउंड बार है तो आप ये पॉइंट को स्किप कर सकते हो। इस टीवी पर आपको अच्छी पिक्चर क्वालिटी देखने को मिल जाती है और अपस्केलिंग का साथ। अब नंबर टू, जैसे कि आप देख पा रहे हैं स्क्रीन के ऊपर में, वो है L G U P seven five double zero P T Z और मोटोरोला का जेड एक्स प्रो। ये दोनों टीवी को रीजन ये है कि अगर आप एल जी का U P seven five double zero P T Z buy करते हैं तो यहाँ पर जो आपको इंटरेस्टिंग लगेगा A I feature, A I brightness और ए आई साउंड, मेरे को ये काफ़ी इंप्रेसिव लगा, तो इसलिए मैं ये मॉडल्स को पिक किया है। हालांकि अगर आप इस मॉडल को बाय करते हैं तो आपको यहाँ पर मैजिक रिमोट जो है इंक्लूड नहीं किया गया है, यानी आपको कन्वेंशनल रिमोट मिलेगा, आप अलग से बाय करना पड़ेगा आपको मैजिक रिमोट। वही अगर मोटोरोला जेड एक्स प्रो का बारे में बात करें तो आज भी ये टीवी जो है आईपीएस पैनल का साथ में टीवी जाता है और अच्छी अपस्केलिंग का साथ में वाइड व्यूइंग एंगल प्रोवाइड करती है। सो इसको पिक करने का रीजन ये है, जैसे कि प्राइस आप स्क्रीन के ऊपर में देख पा रहे हैं। वीडियो को आगे बढ़ने से पहले मेरा नाम है लक्ष्मीधर, आप देख रहे हैं Tech LDP Zone। अगर आप चैनल पर नए हो, अभी तक हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, तो मैं चाहूंगा कि आप हमारे साथ ऐसे कनेक्टेड रहने के लिए और चैनल को सपोर्ट करने के लिए आप हमारा चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, साथ में बेल बटन जरूर दबाइएगा नोटिफिकेशन के लिए। यहाँ पर एक और मैं क्लैरिफिकेशन आपको सामने शेयर करना चाहता हूँ प्राइस को लेकर। देखो भाई, प्राइस अभी मैं जब शेयर कर रहा हूँ एट प्रेजेंट flipkart पर यही प्राइस है, मैं आपको शेयर कर रहा हूँ। हो सकता है कुछ दिन के बाद वो प्राइस वेरिएशन आपको आ जाएगा, सो इसमें मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा प्राइस वेरिएशन आने से। और जो भी प्राइस है, अभी ऑफर का प्राइस अलग होंगे, फिर सेल्स जब खत्म हो जाएगी प्राइस अल्टीमेटली चेंज हो जाएंगे। सो, अब अगर बात करेंगे, जैसे कि आप स्क्रीन का ऊपर में देख पा रहे हैं, यह है नोकिया का जो रिसेंटली 4K मॉडल जो है लॉन्च हुआ था QLED के साथ में, प्लस आप नोकिया का जो ओल्ड मॉडल 2020 मॉडल है। सो, यहाँ पर आपको दोनों टीवीज पर VA पैनल का साथ में 350 ब्राइटनेस इन नीट्स देखने को मिलती है, जो कि एक अच्छी चीज़ है। हालांकि अगर आप नोकिया का 2020 मॉडल को बाई करेंगे तो फिर आपको लिमिटेड कनेक्टिविटी फीचर और फंक्शन का साथ में अच्छी पिक्चर क्वालिटी देखने को मिलती है। बट अगर नया टीवी अगर बाई करेंगे तो यहाँ पर आपको एंड्रॉइड 11 का साथ में अच्छी कनेक्टिविटी फीचर और मोर कनेक्टिविटी ऑप्शन भी आपको देखने को मिलती है। चलिए अब नेक्स्ट बात करते हैं MI TV 5X। जी हाँ, इस टीवी को अगर आप बाय करेंगे तो आपको यहाँ पर एंड्रॉइड 10 का साथ में जो इंटरेस्टिंग फीचर आपको यहाँ पर ये लगेगी कि यहाँ पर आपको फार फील्ड गूगल असिस्टेंस मिलती है, जो कि विदाउट रिमोट भी आप टीवी को कंट्रोलिंग कर सकते हैं फार फील्ड माइक्रोफोन का मदद से। सो ये एक अच्छी फीचर है, पर आपको एवरेज पिक्चर क्वालिटी देखने को मिल जाती है। हालांकि आप अगर बास क्वालिटी एक्सपेक्ट कर रहे हैं तो ये इतना बास क्वालिटी प्रोवाइड नहीं कर पाती है। अब अगर नेक्स्ट का बात करें तो जैसे कि आप स्क्रीन का ऊपर में देख पा रहे हैं, ये VU का प्रीमियम टीवी है, जिसका प्राइस जैसे कि आप स्क्रीन का ऊपर में देख पा रहे हैं, ये भी एक पुराना टीवी है, बट ये काफ़ी यानी आपको एवरेज पिक्चर क्वालिटी इन टीवीज पर आपको देखने को मिल जाती है बजट प्राइस सेगमेंट में। सो इसको भी पिक करने का रीजन ये है। अब अगर नेक्स्ट बात करें तो आपको हाइसेंस, जैसे कि आप स्क्रीन का ऊपर में देख पा रहे हैं, प्राइस भी आपको सेम है। अब अगर नेक्स्ट बात करें तो आपको कोडक का CA सीरीज और आपको ब्लाउपुंक्ट का साइबर साउंड। सो इन टीवीज पर आपको अगर प्राइस आपका बजट ज़्यादा नहीं है तो आप इन टीवीज को भी बाई कर सकते हैं। अब अगर लास्ट में बात करें तो रियलमी का 4K टीवीज, जी हाँ, सो यहाँ पर जैसे कि मेरा बैक साइड से आप देख पा रहे हैं, ये है रियलमी का 4K TV, पहला सेल में इसको बाई किया गया था। अब कुछ सार लोग का मन में डाउट होगा कि कस्टमर सर्विस को लेके कुछ वीडियो बना था, फिर रियलमी का बारे में मैं क्यों बोल रहा हूँ। भाई देखो, टीवीज को लेके मैं आज तक कभी भी किसी भी वीडियो पर मैं ऐसा नहीं बोला कि टीवी बेकार है, टीवी बहुत खराब है, टीवी ये है वो है, मैं नहीं बोला है। मैं जो भी बोला है कस्टमर सर्विस को लेकर बोला है और आप लोग का बेस्ड ऑन आप लोग का कमेंट्स और मेरा इन्वेस्टिगेशन का हिसाब से मैंने बोला है। लेकिन टीवीज जो प्राइस में मिल रहा है ट्वेंटी फाइव ट्रिपल नाइन में, इस प्राइस में आपको अच्छी है, क्योंकि यहाँ पर एवरेज पिक्चर क्वालिटी का साथ में फार फील्ड गूगल असिस्टेंट, जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, ठीक है, आपको ये काफी रेस्पॉन्सिव से काम करता है। हालांकि पिक्चर अगर आप बात करें तो पिक्चर यहाँ पर आपको ज़्यादा कलर प्रोडक्शन देखने को मिल जाती है एवरी कंटेंट पर, वो चाहे 4K हो, नॉन 4K हो, अपस्केलिंग हो, कुछ भी हो, आपको ज़्यादा कलर रिप्रोडक्शन देखने को मिलती है। ये एक प्रॉब्लम है, बट टीवीज इस प्राइस में काफ़ी सही है। कस्टमर सर्विस को लेकर मैं और एक बात आपके सामने रखना चाहता हूं, वो ये है, कोई भी ब्रांड हो, चाहे पॉपुलर ब्रांड हो चाहे अनपॉपुलर ब्रांड हो, कोई भी ब्रांड हो, आज के डेट में सब अपने अपने प्रोडक्ट्स बना रहे हैं।
किसी का यूनिट में, यानी किसी आप टीवी बाय करने के बाद अगर आपका यूनिट में कुछ प्रॉब्लम आ जाता है, वो चाहे कोई भी ब्रांड हो सकता है। ऐसा मैं जैसे कि हर वीडियो में आपको मैक्सिमम वीडियो में बताया, ऐसा कोई गारंटी नहीं दे सकता है कि आप अगर एक पॉपुलर ब्रांड परचेज कर लिए, एक ब्रांडेड टीवी परचेज कर लिए, आपका यूनिट में प्रॉब्लम नहीं आएगा, ऐसा कोई गारंटी नहीं है। तो अगर वो पॉपुलर हो या अनपॉपुलर हो, अगर आपका यूनिट में प्रॉब्लम आने के बाद इमीडिएटली उसको एड्रेस कर दिया जाता है, अदरवाइज इमीडिएटली नहीं होने से भी अगर टाइम बाउंड सर्विस आपको प्रोवाइड कर दिया जाता है तो फिर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो चाहे अनपॉपुलर ब्रांड हो चाहे पॉपुलर ब्रांड हो। लेकिन अगर टाइम बाउंड सर्विस प्रोवाइड नहीं किया जाता है तो फिर कस्टमर जो है इरिटेटिंग होने लगता है। तो ये जो मैंने आपको जो भी वीडियो बनाया था और जो भी मैंने आपको कमेंट किया था वो बेस्ड ऑन आपका कमेंट्स, आपका फीडबैक और आपका ईमेल्स। आप जो भी इंस्टा पर मैसेज करते हैं, आप जो भी मेल करते हैं, मैं सारा का सारा मेल पढ़ता हूँ और मैं फॉरवर्ड भी करता हूँ कंसर्न टीम को। सो टीवी को लेकर मेरे को कोई भी कंप्लेन नहीं है, बट येस सर्विस को लेकर कंप्लेन था, वो मैं शेयर किया। यहाँ पर और भी कुछ टीवीज है ओल्ड मॉडल्स के, एलजी जैसे कि 7290, वो भी एक अच्छी मॉडल है, बट यहाँ पर स्टॉक में नहीं है, इसलिए मैंने इस वीडियो में उसको कवर नहीं किया है। सो, यही था आज का वीडियो। मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो यूजफुल होगी अपने फेवरेट टीवी चूज करने के लिए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद।